हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study non stop पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग 50 क्वेश्चंस इंग्लिश के करेंगे और ये सभी क्वेश्चंस मैंने जो सिलेक्ट किए हैं यूपीपीसीएल में जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में, बिल्कुल उसी pattern पर आधारित क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके आने वाले UPPCL Executive Assistant के एग्जाम के लिए और इसके अलावा भी किसी अन्य परीक्षा के लिए जहाँ पे इंग्लिश से क्वेश्चन आएंगे तो उनके लिए ये क्लास बेहद हेल्पफुल होगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको दिया गया है in each of following questions out of four alternative select the alternative which best expresses the meaning of the given idiom और फ्रेज। आपको ईडियम या फ्रेज दिया गया है तो इसके लिए आपको मीनिंग बतानी है ऑप्शन से। तो दिया गया है a dime of dozen, a dime of dozen. तो ये जो ईडियम है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कौड़ी के भाव में, कौड़ी के भाव में या बहुत सस्ते में, ठीक है। और या जो है इसका एक मीनिंग होता है एकदम साधारण, एकदम साधारण या मामूली, एकदम साधारण। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है स्ट्रेंथ is numbers, यानी कि जो स्ट्रेंथ होती है वो नंबर्स होते हैं, नंबर्स संख्या जो है स्ट्रेंथ होती है, तो ये नहीं होगा। People who say bad things have no value, जो लोग बुरी चीज़ें कहते हैं उनके पास कोई वैल्यू नहीं होती है, तो ये जो है ये भी नहीं होगा इसका। दिया गया है very common and of no particular, यानी कि बहुत ही कॉमन, बहुत ही साधारण और ऑफ नो पर्टिकुलर मतलब जो विशेष ना हो, तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एकदम साधारण, very common and of no particular, जिसमें कोई विशेषता वाली बात ना हो, तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, दिया गया है apple of my eye, apple of someone's eye, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आंख का तारा, आंख का तारा, या जो है जो सबसे प्यारा होता है, सबसे प्यारा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? पहला ऑप्शन है everything looks enticing to a hungry person, मतलब सब कुछ लगता है, एंटाइसिंग मतलब मोहक, टू ए हंग्री पर्सन, भूखे व्यक्ति को सब कुछ आकर्षक लगता है, तो ये जो है नहीं होगा। यहाँ पे दिया गया a very pleasant thing to watch, मतलब देखने में कोई बहुत अच्छी चीज़, बहुत सुखद चीज़, तो दोस्तों यहाँ पे ये भी नहीं होगा। आँख का तारा का मतलब होता है कि जो सबसे प्यारा हो, वो जरूरी नहीं कि देखने में बहुत अच्छा हो। किसी की माँ का बेटा होता है, वो कैसा भी हो, वो उसकी आँख का तारा होता है, तो यहाँ पे ये आंसर नहीं होगा। सी ऑप्शन है someone that one cherishes above all others, समवन that one cherishes, मतलब ऐसा कोई जिसको कोई व्यक्ति चेरिसेस मतलब कि प्यार करता है या दुलार करता है, एबव ऑल अदर्स, सभी से ज़्यादा। तो यहाँ पे ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऐसा व्यक्ति जिसको कोई सबसे ज़्यादा दुलार करता है, प्यार करता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, दिया गया है a drop in the bucket, a drop in the bucket. तो ये जो ईडियम है इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है ऊँट के मुंह में जीरा, यानी बहुत कम मात्रा में कोई चीज़ हो, ऊँट के मुंह में जीरा, यानी कि बहुत कम मात्रा में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, so much silence that even a drop can be heard, तो ये नहीं होगा यहाँ पे। अगला है a very small amount compared with what is needed, बहुत छोटी मात्रा, बहुत कम मात्रा, किसकी तुलना में, जितने की ज़रूरत है उसकी तुलना में बहुत कम मात्रा। तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, दिया गया है एकल सील। एकल सील इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है दुखती रग। दुखती रग, दुखती रग मतलब कोई आपकी जो कमजोरी है तो उसके लिए जो है दुखती रग कहते हैं कि ये मेरी दुखती रग पकड़ लिया, यानी कि कोई बहुत कमजोरी जो मेरे अंदर है उसको जो है जान गया। तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन है a fatal weakness in spite of overall strength, यानी कि एक घातक कमजोरी किसके बजाय, इन स्पाइट ऑफ मतलब के बजाय, किसके बजाय, ओवरऑल स्ट्रेंथ, जो पूरी ताकत है, पूरी शक्ति है, उसके बजाय एक घातक कमजोरी। तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, जिसको दुखती रग कहते हैं। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to go off the air. तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब होता है किसी टीवी या रेडियो कार्यक्रम को बंद कर देना, किसी टीवी या रेडियो कार्यक्रम को बंद कर देना, कार्यक्रम को रोकना या बंद करना, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन है to remove ventilator of a patient on his death bed, तो किसी पेशेंट का वेंटिलेटर हटा लेना, ये नहीं होगा। To not eat food for a long period of time, काफ़ी समय तक खाना नहीं खाना, तो ये बिल्कुल नहीं होगा। फिर है to stop broadcasting a radio और टीवी प्रोग्राम, रेडियो या टीवी प्रोग्राम का प्रसारण बंद कर देना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with the most appropriate word. आपको ब्लैंक स्पेस दिया गया है जिसमें आपको सबसे सही वर्ड फिल करना है। दिया गया है as global temperatures rise and untreatable new strain of the flu might, यहाँ पे क्या होगा, fill up, crop up, bring up, chop up.
तो दोस्तों यहाँ पे जो है एज ग्लोबल टेम्परेचर राइज, जैसे ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ता है, एन अनट्रीटेबल न्यू स्ट्रेन, क्या होता है, एक अनट्रीटेबल यानी कि जिसको ट्रीट नहीं किया जा सकता, न्यू स्ट्रेन, नया स्ट्रेन आ जाता है किसका, ऑफ द फ्लू, फ्लू का, फ्लू का नया स्ट्रेन, स्ट्रेन मतलब नया वेरिएंट, माइट यहाँ पे क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा क्रॉप अप, क्रॉप अप मतलब प्रकट होना, क्रॉप अप मतलब क्या होता है, प्रकट होना या सामने अचानक आ जाना। तो यही जो है यहाँ पे सुटेबल होगा। फ्लू का नया स्ट्रेन जो है प्रकट हो सकता है एट एनी मोमेंट, किसी भी समय पर। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्रॉप अप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, he has a dash interest in studying human psychology. तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, डीप, वाइड, वास्ट या हैवी। तो दोस्तों he has a deep interest, deep मतलब गहरा, he has a deep interest यानी उसकी गहरी रुचि है किसमें, in studying human psychology, human psychology को स्टडी करने में। तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया है every evening a dash of wolves descends into the valley to hunt. Every evening हर शाम को, a dash of wolves, wolves यानी भेड़िए, भेड़ियों का क्या, पैक, पैक मतलब होता है झुंड, तो भेड़ियों के लिए जो है, भेड़ियों के झुंड के लिए पैक इस्तेमाल किया जाता है। पैक ऑफ वुल्व्स, कंपनी नहीं होगा, गैंग जो है गुंडों का होता है और हर्ड होता है भेड़ों का, भेड़ों के झुंड को कहते हैं हर्ड। तो यहाँ पे जो है पैक ही सबसे सही होगा। Every evening a pack of wolves, भेड़ियों का एक झुंड डिसेंड्स इनटू द वैली, घाटी में उतरता है, टू हंट, शिकार करने के लिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, पैक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the department has dash a complaint against mister Bakshi. Department ने क्या किया है, एक्सप्रेस या रजिस्टर्ड या इन्फॉर्म्ड या नोटेड। तो दोस्तों कंप्लेंट के लिए रजिस्टर्ड हो जाएगा, रजिस्टर्ड मतलब दर्ज किया है, डिपार्टमेंट ने दर्ज किया है एक कंप्लेंट किसके खिलाफ, मिस्टर बख्शी के खिलाफ, तो यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, डैश अराउंड द बुश, तो क्या होगा, to hit around the bush या to beat around the bush या to circle around the bush या टू हाइड। तो दोस्तों to beat around the bush ये जो है ईडियम होता है, to beat around the bush, इसका मतलब होता है कि मुद्दे की बात ना करना, घुमा फिरा करके बात करना, घुमा फिरा कर बात करना, बात को जो है मुद्दे से अलग ले जाने की कोशिश करना, ठीक है। तो घुमा फिरा कर बात करना यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब आपको दिया है in the following question choose the word opposite in the meaning to the given word. आपको वर्ड दिया गया है, इसका अपोजिट बताना है, यानी एंटोनिम आपको बताना है पैनासिया का। तो पैनासिया मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रामबाण औषधि। रामबाण औषधि जो हर बीमारी में काम कर जाए उसके लिए जो है वर्ड यूज होता है पैनासिया, यानी कि रामबाण औषधि। पहला ऑप्शन है मेलोडी। मेलोडी का मतलब क्या होता है? तो मेलोडी का मतलब होता है रोग या बीमारी। यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है? रोग या बीमारी। क्योर का मतलब होता है इलाज। एलेक्सिर का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है अमृत। और नोस्ट्रम का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है नीम हकीम की दवा। मतलब कोई एक्सपर्ट नहीं है चिकित्सा में, उसकी जो दवा होती है उसको कहते हैं नोस्ट्रम, नीम हकीम की दवा। और इसको रामबाण भी कहा जाता है। नोस्ट्रम का मीनिंग रामबाण भी होता है, रामबाण दवा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो औषधि का जो है अपोजिट जो है मेलोडी हो जाएगा, ऑप्शन ए मेलोडी। ठीक है, मेलोडी का मतलब क्या होता है? रोग। तो दवा का उल्टा क्या हो जाएगा? अपोजिट क्या हो जाएगा? बीमारी। तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब आपको दिया गया है कैमियो और इसका भी अपोजिट बताना है। कैमियो मतलब क्या होता है? उत्कीर्ण रत्न। उत्कीर्ण रत्न, उत्कीर्ण मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है खुदा हुआ, जिसके ऊपर कुछ खुदाई की गई हो उसको बोलते हैं उत्कीर्ण। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगर हम बात करते हैं ट्रिंकेट की, तो दोस्तों ट्रिंकेट मतलब होता है हल्का गहना, हल्का गहना या तुच्छ वस्तु, तो ये तो यहाँ पे नहीं होगा। जेम मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रत्न, ये भी नहीं होगा, ये सिनोनिम टाइप का हो जाएगा। और यहाँ पे दिया गया है बॉबल। बॉबल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है छोटी बात, छोटी बात, या इसका एक मीनिंग होता है खिलौना, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी प्लेन। प्लेन मतलब क्या होता है? समतल, समतल। प्लेन मतलब क्या होता है? समतल। तो यहाँ पे जो है यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि खुदा हुआ जो होगा उसका अपोजिट क्या हो जाएगा? समतल। ठीक है, तो उत्कीर्ण रत्न और यहाँ पे प्लेन अपोजिट हो जाएंगे एक दूसरे के। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको दिया है in the following question sentence has been given in direct और इनडायरेक्ट स्पीच। अब आपको सेंटेंस या तो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट स्पीच में दिया होगा और उसका जो है आपको डायरेक्ट है तो इनडायरेक्ट बताना है और इनडायरेक्ट है तो डायरेक्ट। दिया गया he said the sun rises in the east, उसने कहा कि सूर्य पूर्व में निकलता है। तो यहाँ पे जो रिपोर्टेड स्पीच है ये क्या है? एक यूनिवर्सल ट्रुथ है, और यूनिवर्सल ट्रुथ का जब इनडायरेक्ट बनाते हैं तो उसके टेंस में कोई चेंज नहीं होता है, एज इट इज उसको दैट के साथ जोड़ दिया जाता है। तो he said that the sun risen यहाँ पे दिया गया है तो ये गलत हो जाएगा। He said that the sun rises in the east, ये जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे विल राइज दिया गया है और यहाँ पे मे राइज, इसलिए गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर जाएगा क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रुथ है तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, he promised I will do it tomorrow. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका इनडायरेक्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे आई विल है, विल का क्या हो जाता है, वुड हो जाता है। तो यहाँ पे विल यहाँ पे है, यहाँ विल है, तो ये दोनों नहीं होंगे। वुड वाला जो है ये ऑप्शन सी या डी हो सकता है। तो अब आपको आगे देखना है, ही प्रॉमिस्ड दैट, और आई जो है फर्स्ट पर्सन है, किसके अनुसार चेंज होता है, सब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ पे ही हो गया, he would do it tomorrow. Tomorrow नहीं आएगा इनडायरेक्ट स्पीच में, इनडायरेक्ट स्पीच में टुमारो का हो जाता है द नेक्स्ट डे। तो he promise that he would do it the next day, ये जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। फिर अगला क्वेश्चन है, mother said to you when will you start from Pune. माँ ने तुमसे कहा when will you start from Pune, यानी कि तुम पूना से, सॉरी पुणे से कब चलोगे। तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, mother asked you when you would, आपको यहाँ पे दिख रहा है विल है, विल का आपको पता है कि वुड हो जाता है, तो यहाँ पे आपको तीनों ऑप्शन में विल दिख रहा है तो ये तीनों एलिमिनेट हो जाएंगे। तो इस तरह से आसानी से आप सही क्वेश्चन कर सकते हैं बिना ज़्यादा माइंड यूज़ किए, और बिल्कुल कॉन्फिडेंस भी आपको रहेगा कि आंसर मेरा सही है। तो यहाँ पे जो है मदर आस्क्ड यू, यहाँ पे क्योंकि इंट्रोगेटिव है तो इसलिए आस्क्ड आ जाएगा यू, और यहाँ पे व्हेन इंट्रोगेटिव है, क्वेश्चन वर्ड से शुरू है तो इसलिए यहाँ पे व्हेन ही आ जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन वर्ड ही आ जाएगा। और यहाँ पे यू ये है सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो ये जो है ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा तो यू ही रहेगा, और विल का वुड हो जाता है स्टार्ट फ्रॉम पुणे, ठीक है, तो ये जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, rearrange the parts of sentence in correct order. आपको जो है यहाँ पे सेंटेंस के पार्ट्स दिए गए हैं, इनको सही ऑर्डर में लगाना है ताकि एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन सके। दिया गया इज आवर नेशनल आइडेंटिटी, क्या हमारी राष्ट्रीय पहचान, इज यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब पहले है तो इससे पता चलता है कि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पे जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो आर में देखेंगे आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लास्ट में दिया गया है, तो इससे आपको पता चलता है ये जो पार्ट है वो लास्ट में रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन मार्क तो लास्ट में ही आता है। तो यहाँ पे आर जो है लास्ट में रहेगा, आर लास्ट में इसमें दिया गया है और इसमें, तो ये दोनों ऑप्शन नहीं होंगे। अब आपको देखना है क्यू पहले आएगा या पी, तो अगर पी को पहले रखते हैं, needs to be sorted in A, Of such, in a of such, यहाँ पे सही स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, लेकिन अगर क्यू को पहले रखते हैं that it needs to be, तो जो है सेंटेंस का स्ट्रक्चर सही बन जाएगा। तो यानी कि जो है पहले आपको क्यू को रखना पड़ेगा, फिर पी को और लास्ट में आर को। ये जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, तो इस तरह बिना मीनिंग समझे ही आप सही आंसर कर लेंगे। मीनिंग वैसे क्या होगा, इज our national identity, यानी क्या हमारी जो राष्ट्रीय पहचान है, of such a loose character, जो हमारी राष्ट्रीय पहचान है किसकी, a of such a loose character, यानी कि ढीले चरित्र की जो हमारी राष्ट्रीय पहचान है, दैट इट नीड्स, इसको क्या है, ज़रूरत है, इसको ज़रूरत है to be shrouded in a cloak, इसको लपेटे जाने की ज़रूरत है। इन ए क्लॉक मतलब लबेद होता है लबादा, क्लॉक मतलब क्या होता है लबादा, इसको एक लबादे में लपेटने की ज़रूरत है। ऑफ एनोडिन कन्फर्मिटी, एनोडिन का मतलब क्या होता है, एनोडिन मतलब होता है पीड़ानाशक और कन्फर्मिटी का मतलब होता है समरूपता या सामंजस्य। इसको लपेटे जाने की ज़रूरत है लबादे में, किसके लबादे में, एक पीड़ानाशक सामंजस्य के लबादे में लपेटे जाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे Q P R right answer हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, find out the word which is correctly spelled. आपको सही स्पेलिंग वाला वर्ड बताना है। यहाँ पे दिया गया है चैस्टिटी, चैस्टिटी, यहाँ पे ट्रिपल एस दिया गया है, तो यानी कि ये स्पेलिंग गलत है। डबल एस होता तब भी जो है सोचा जा सकता था, लेकिन जो है चैस्टिटी जो वर्ड होता है इसकी सही स्पेलिंग होती है C H A S T I T Y, chastity, ये जो है इसकी सही स्पेलिंग होती है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है शुद्धता, इसका मतलब होता है शुद्धता, ठीक। और मैराथन, मैराथन का यहाँ पे ए होना चाहिए था, एम ए आर ए, ठीक है, तो सही होता, तो ये भी गलत है। और यहाँ पे क्या दिया गया है, रिजल्ट, रिजल्ट का मतलब होता है साबित करना, और ये जो है इसकी स्पेलिंग सही नहीं है। इसकी सही स्पेलिंग होती है R E A double S E R T, ठीक है, आर ई ए, यहाँ सिंगल एस दिया गया है, डबल एस होना चाहिए था। तो रिजल्ट मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है साबित करना, साबित करना। और राइट आंसर फिर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, टॉक्सिसिटी, जिसका मतलब क्या होता है, विषाक्तता। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो गया। फिर अगला क्वेश्चन है, अब दिया गया है find out the word which is correctly spelled. यहाँ पे भी आपको सही स्पेलिंग वाला वर्ड बताना है। सिलेबस, सिलेबस का मतलब क्या होता है, पाठ्यक्रम होता है, और यहाँ पे एस वाई डबल एल होता है, यहाँ पे डबल एल होना चाहिए था, S Y double L A B O S, ठीक है। तो यहाँ पे सिलेबस मतलब पाठ्यक्रम होता है। और इनक्रोच, इनक्रोच का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों इसका मतलब होता है अतिक्रमण करना, अतिक्रमण करना। और यहाँ पे जो इसकी स्पेलिंग है वो बिल्कुल सही है, तो यानी कि ये जो है इसका इंक्रोच, ये राइट आंसर हो जाएगा। बाकी यहाँ पे क्या दिया गया है, कॉलेज, कॉलेज की स्पेलिंग ये नहीं होती है, इसकी सही स्पेलिंग होती है C O A L E S, यहाँ पे सी होता है, E S C E, coalesce, इसका मतलब होता है संगठित होना, संगठित होना। और एडेशन, तो एडेशन में A D H E T I O N नहीं होता, एस I O N. इसका मतलब क्या होता है, तो एडेशन का मतलब होता है आसंजन, आसंजक बल आपने पढ़ा होगा, एडेसिव फोर्स, उसी से बना है एडेशन, जिसका मतलब होता है आसंजन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है improve the bold part of sentence if required. Sentence का जो बोल्ड पार्ट है उसको सही करना है अगर ज़रूरत है तो। दिया गया है the stranded pilgrims had waited in the bitter cold for more than two hours now. तो दोस्तों यहाँ पे जो हैड वेटेड दिया गया है क्या ये सही है? तो दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए, यहाँ पे नाउ दिया गया है तो यानी कि प्रेजेंट टेंस का स्ट्रक्चर होना चाहिए, हैड वेटेड यहाँ पे नहीं होगा। और यहाँ पे टाइम भी दिया गया है for more than two hours, तो यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का जो है स्ट्रक्चर बनेगा, क्योंकि यहाँ पे समय दिया गया है कि इतने समय से। तो the stranded pilgrims यहाँ पे प्लूरल है तो हैज बीन वेटिंग नहीं होगा, have been waiting यहाँ पे हो जाएगा। Have been waiting यानी कि जो फंसे हुए यात्री हैं वो इंतजार कर रहे हैं इन द बिटर कोल्ड यानी कि कड़ाके की ठंडी में, for more than two hours now, दो घंटे से ज़्यादा से जो है अभी वो इंतजार कर रहे हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है आफ्टर टुडेज टेरिबल टेस्ट, यानी कि आज के टेरिबल यानी कि खतरनाक टेस्ट के बाद, I am sure, मैं श्योर हूँ दैट माई टीचर्स ओपिनियन, कि मेरे टीचर का जो ओपिनियन है अबाउट मी, मेरे बारे में, will change for the worse, वो वर्स यानी कि ख़राब के लिए जो है बदल जाएगा, यानी कि वो मुझे आगे से ख़राब समझेंगे। तो अबाउट मी यहाँ पे जो दिए गए हैं my teachers opinion about me, यानी कि मेरे टीचर का विचार मेरे बारे में, तो अबाउट यहाँ पे बिल्कुल सही है, किसी भी प्रकार के इंप्रूवमेंट की यहाँ पे जरूरत नहीं, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, नो इंप्रूवमेंट। फिर अगला क्वेश्चन है one should get trained to prepare one's own breakfast, यहाँ पे ट्रेंड दिया गया है, क्या ये यहाँ पे सही है? तो दोस्तों यहाँ पे one should get trained to prepare, यहाँ पे ट्रेंड की बजाय यूज्ड होगा, one should get use to, यहाँ पे ट्रेंड से पहले अगर बी होता, वन शुड बी ट्रेंड, किसी को जो है ट्रेंड होना चाहिए यानी प्रशिक्षित होना चाहिए, to prepare one's own breakfast, अपना ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करने के लिए जो है किसी को प्र-, प्रशिक्षित होना चाहिए, तो यहाँ पे सही हो जाता, लेकिन यहाँ पे गेट दिया गया है तो ट्रेन नहीं आएगा। One should get use to यानी कि किसी को अभ्यस्त होना चाहिए, यूज टू मतलब अभ्यस्त होना चाहिए, to prepare one's own breakfast, अपना खुद का ब्रेकफास्ट बनाने के लिए, तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर आएगा, यूज्ड। फिर अगला है The unfortunate old man was knocked away by the rash driver. The unfortunate old man was knocked away, क्या यहाँ पे नॉक्ड अवे सही है? तो दोस्तों यहाँ पे नॉक्ड आउट होना चाहिए, knocked out by. Knock out का मतलब क्या होता है? बेहोश कर देना। नॉक आउट मीन्स क्या होता है? बेहोश करना, या तो धक्का मार के बेहोश करना, उसके लिए भी नॉक आउट का प्रयोग होता है, और ऐसे भी बेहोश करने के लिए नॉक आउट का प्रयोग होता है। बेहोश करना, knock out. The unfortunate old man यानी कि जो अनफॉर्चुनेट यानी कि जो बदकिस्मत बूढ़ा आदमी था, वॉज नॉक आउट यानी धक्का मार के बेहोश कर दिया गया बाय द रैश ड्राइवर, किसके द्वारा? एक रैश ड्राइवर यानी कि जल्दबाज ड्राइवर के द्वारा। तो यहाँ पे आउट बाय राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, the candidate was so ignorant, candidate जो था वो इतना इग्नोरेंट यानी कि अनभिज्ञ था, दैट कि द ऑफिसर वॉज कंपेल्ड कि फॉर आस्किंग। तो कंपेल्ड फॉर आस्किंग नहीं होगा यहाँ पे, कंपेल्ड टू आस्क होगा। यहाँ पे इन्फिनेटिव आएगा ना कि जीरेंट। कि जो ऑफिसर था वो मजबूर था कहने के लिए, to ask him to leave, उसको ये कहने के लिए मजबूर था कि आप छोड़ दो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, compelled to ask होगा ना कि compelled for asking. C option यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब आपको दिया है in each of following questions choose the word which can be substituted for the given phrase और सेंटेंस। यहाँ पे आपको फ्रेज दिया गया है या सेंटेंस कह सकते हैं, तो इसके लिए आपको एक वर्ड बताना है, यानी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का क्वेश्चन है। यहाँ पे दिया गया है हैविंग और showing an interest in learning things, चीज़ों को सीखने में इंटरेस्ट शो करना या होना। यहाँ पे क्यूरियस भी दिया गया है जिसका मतलब होता है जिज्ञासु। तो उसके लिए जो है एक वर्ड यहाँ पे आपको ऑप्शन में से बताना है फिलहाल। तो प्रोब मतलब क्या होता है? प्रोब मतलब जांच। इनक्विस्टिव, इनक्विस्टिव का मतलब होता है जिज्ञासु, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बाकी यहाँ पे स्पेकुलेटिव का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों स्पेकुलेटिव का मतलब होता है काल्पनिक, तो ये नहीं होगा। स्नूप का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है गुप्तचर, तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, दिया गया है a small mistake in an agreement और law that gives someone the chance to avoid having to do something. एक स्मॉल मिस्टेक, एक छोटी मिस्टेक इन एन एग्रीमेंट, किसी समझौते में या फिर लॉ में, किसी कानून में, दैट गिव्स समवन, जो किसी को देती है चांस मतलब अवसर देती है, to avoid having to do something, जो कोई चीज़ ना करने की चांस देती है, ना करने का अवसर देती है।
तो उसके लिए जो है एक वर्ड क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option A loop hole. Loop hole क्या कहते हैं? लूप होल का मतलब हो जाता है कि बच निकलने या भाग जाने का एक गुप्त उपाय, ठीक है। तो यही जो है इसका राइट आंसर होगा। बाकी जो है रूस, रूस का मतलब क्या होता है? रूस का मतलब होता है चाल। ये स्पीड वाली चाल नहीं होगी यहाँ पे, चाल मतलब चालबाजी वाली चाल। और प्लॉय का मतलब भी चाल होता है, ठीक है। और गैम्बिट, तो यहाँ भी स्पीड वाली चाल नहीं है। और गैम्बिट का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों गैम्बिट का मतलब होता है पहली चाल या पहला कदम, पहली चाल या पहला कदम। तो यहाँ पे जो है लूप होल ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है इरिटेटिंग इनकन्वीनियंस। इरिटेटिंग यानी परेशान करने वाली, इनकन्वीनियंस यानी कि असुविधा। तो जो परेशान करने वाली असुविधा है उसके लिए एक वर्ड क्या हो जाएगा? ट्रैंक्विलिटी मतलब शांति होता है। हैजल, हैजल का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है परेशानी या तकलीफ, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, परेशानी, ऑप्शन बी। हारमोनी मतलब सामंजस्य, और रेक्टिट्यूड, रेक्टिट्यूड मतलब होता है इंसाफ, और इसका एक मीनिंग होता है सरलता। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है a punishment impose for breaking law, rule और कॉन्ट्रैक्ट। तो ऐसी सज़ा जो कि लगाई जाती है एक कानून को तोड़ने के लिए या रूल को तोड़ने के लिए या कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने के लिए, तो उसके लिए एक वर्ड क्या हो जाएगा? पेनाल्टी। तो पेनाल्टी यानी कि जुर्माना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, जुर्माना। बाकी जो है रिप्रीव, इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मीनिंग होता है दंड विराम, यानी कि कोई सज़ा है उसमें थोड़ा रिलैक्सेशन दे दिया जाए या थोड़ा पोस्टपोन कर दिया जाए सज़ा को, तो उसको कहते हैं दंड विराम। तो ये यहाँ पे नहीं होगा। ग्रेस मतलब सुंदर होता है, और एमनेस्टी मतलब होता है सर्वक्षमा, सर्वक्षमा यानी कोई मान लीजिए राजा है वो पब्लिकली कई लोगों को क्षमा करता है तो उसको कहते हैं सर्वक्षमा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पेनाल्टी। फिर अगला है choose the synonym of the given word. यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है टू रिक्लाइन का। रिक्लाइन मतलब, रिक्लाइन मतलब विश्राम करना, विश्राम करना, या जो है इसका एक मीनिंग होता है झुकना, झुकना या झुकाना। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू लॉन्च। लॉन्च मतलब भी होता है विश्राम करना, विश्राम करना। तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, to lounge. To rewind, rewind मतलब पीछे करना, कोई मान लीजिए म्यूजिक प्ले हो रही है, उसको थोड़ा सा पीछे करना है, थोड़ा बैक करना है, तो उसके लिए जो है रिवाइंड यूज होता है। टू शीर, शीर अगर वर्ब के फॉर्म में बात करें तो शीर का मतलब क्या होता है? झटके से मुड़ना, झटके से मुड़ना। और जो है इसका एक मतलब होता है एडजेक्टिव के फॉर्म में निरा या पूर्णतया, निरा या पूर्णतया। टू प्लम्प, प्लम्प का मतलब क्या होता है? मोटा होना, मोटा होना। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। फिर अगला है, अब आपको दिया गया है ऑब्जेक्शनेबल। ऑब्जेक्शनेबल का मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है आपत्तिजनक, आपत्तिजनक या जो है निंदनीय। तो यहाँ पे इसका सिनोनिम आपको बताना है। यहाँ पे दिया गया है अपेरिटिव, अपेरिटिव, अपेरिटिव का मतलब होता है, इसका मतलब होता है मदिरा, तो ये यहाँ पे नहीं होगा। बाकी एबोरेंट, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है घृणास्पद या विभत्स। और यहाँ पे दिया गया है सेवरी, सेवरी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दिलकश, या इसको सीवरी पढ़ते हैं, सीवरी पढ़ा जाता है इसको। इसका मतलब होता है दिलकश या आकर्षक। और यहाँ पे दिया गया है सैप्रस, सैप्रस मतलब क्या होता है? सुगंधित। तो अब आप यहाँ पे बताइए क्या इसका जो है सिनोनिम हो सकता है। मदिरा नहीं हो सकता, दिलकश या आकर्षक नहीं हो सकता, सुगंधित नहीं हो सकता। तो ये जो है यहाँ पे राइट आंसर हो सकता है। सिनोनिम का मतलब जरूरी नहीं कि बिल्कुल उसी की तरह मीनिंग वाला होगा, उससे मिलता जुलता भी हो सकता है। तो आपत्तिजनक या निंदनीय और यहाँ पे घृणास्पद, ये जो है सिनोनिम हो जाएगा एबोरेंट। ठीक है, फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब आपको दिया है फेक। फेक मतलब क्या होता है? नकली या जाली, और इसका भी क्या बताना है, सिनोनिम आपको बताना है। तो फॉल्स, यहाँ पे फॉल्स ही इसका राइट आंसर होगा। फॉल्स मतलब झूठा या नकली होता है और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। रियल मतलब असली, फैक्चुअल मतलब तथ्यात्मक, तथ्यात्मक, और जेन्युइन मतलब भी असली होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए ही राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है, अब आपको दिया गया है एक्सट्रिकेट। एक्सट्रिकेट का मतलब होता है निकालना, और इसका एक मतलब होता है हल करना। निकालना जो है किस सेंस में होता है, जैसे किसी विपरीत परिस्थिति में है उसमें से निकालना है किसी को या अपने आप को, तो उसके लिए जो है एक्सट्रिकेट वर्ड का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे डिलीट मतलब क्या होता है, मिटाना, ये जो है इसका सिनोनिम नहीं हो सकता। इंट्रिकेट मतलब होता है जटिल, तो ये भी नहीं होगा। बाकी रिमूव का मतलब होता है हटाना, और कॉम्प्लिकेट मतलब होता है जटिल, कॉम्प्लिकेट मतलब जटिल भी होता है और जटिल करना भी होता है। तो इसका जो आंसर है बुक में दिया गया है रिमूव, यानी कि हटाना, लेकिन मुझे जो है इसका आंसर ये लगता है कॉम्प्लिकेट। कॉम्प्लिकेट मतलब जटिल करना, हल करना मतलब किसी चीज़ को सुलझाना, और जटिल करना यानी कि उसको उलझा देना। तो मुझे जो है इसका आंसर कॉम्प्लिकेट सही लगता है। बाकी जो है बुक में रिमूव दिया गया है हटाना और यहाँ पे निकालना, इसका जो है मुझे सेंस नहीं समझ में आ रहा था, तो यहाँ पे जो है मेरे ख्याल से कॉम्प्लिकेट होगा। बाकी जो है अगर आपको रिमूव लगता है या कुछ और यहाँ पे लगता है तो आप जो है कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है find out which part of sentence has an error. अब आपको बताना है कि किस पार्ट में एरर है। अगर कोई एरर नहीं तो आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। दिया गया है one of the state in which there was a severe drought last year is Maharashtra. तो दोस्तों यहाँ पे बताइए किस पार्ट में एरर है। तो दोस्तों यहाँ पे one of the state, one of के बाद जो है, वन ऑफ द के बाद नाउन हमेशा आता है प्लूरल, नाउन या प्रोनाउन जो भी आएगा वो प्लूरल आएगा। तो यहाँ पे स्टेट नहीं बल्कि स्टेट्स होना चाहिए था, states, one of the states होना चाहिए था। किस पार्ट में गलती है, option A, one of the states in which there was a severe drought. तो राज्यों में से एक जिसमें जो है एक गंभीर सूखा था लास्ट ईयर, पिछले साल, वो कौन है, वो है महाराष्ट्र। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला है Rehana had everything, beauties, a good figure and a sweet personality. तो दोस्तों यहाँ पे बताइए किस पार्ट में एरर है। दिया गया है रेहाना हैड एवरीथिंग, रेहाना के पास सब कुछ था, ब्यूटीज, ब्यूटीज क्या यहाँ पे सही है? तो दोस्तों ब्यूटीज नहीं होता है, ब्यूटी होता है। ब्यूटी अनकाउंटेबल नाउन है, इसका प्लूरल नहीं बनेगा तो ब्यूटी होगा। रेहाना के पास सब कुछ था, ब्यूटी और गुड फिगर और क्या था, स्वीट पर्सनालिटी। ठीक है, तो यहाँ पे जो है किस पार्ट में गलती है, ऑप्शन बी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the road from my house to temple is full of potholes. तो यहाँ पे बताइए किस पार्ट में गलती है। The road from my house, मेरे घर से जो सड़क है, टू द टेम्पल, यहाँ पे टू द होना चाहिए था, टू टेम्पल नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो सेंस आ रहा है पर्टिकुलर का आ रहा है, मेरे घर से टू द टेम्पल, कोई मंदिर होगा जिससे जहाँ तक का रास्ता, ठीक है, to the temple is full of potholes, वो गड्ढों से भरा है। तो किस पार्ट में गलती है यहाँ पे, ऑप्शन, यहाँ पे सॉरी सी ऑप्शन गलती है, सी ऑप्शन में, तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है We had to return because when we reach the railway station the train left. तो इसमें बताइए किस पार्ट में एरर है। वी हैड टू रिटर्न, हमें लौटना पड़ा, बिकॉज क्योंकि when we reach the railway station, जब हम रेलवे स्टेशन पहुंचे, the train left, train left नहीं होगा यहाँ पे, ट्रेन हैड लेफ्ट, ट्रेन छूट चुकी थी। यहाँ पे पास्ट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर बनेगा, ना कि यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट का, क्योंकि दो घटनाएं जब पास्ट टेंस में होती है, एक पहले होती है, एक उसके थोड़ी देर बाद, तो जो पहली घटना होती है वो हमेशा पास्ट परफेक्ट में होती है, दूसरी घटना पास्ट इंडेफिनिट में। तो यहाँ पे जो है पहले ट्रेन छूटी होगी, ये पहली घटना है, और फिर बाद में वो पहुँचे, तो जब वो पहुँचे वो ट्रेन छूट चुकी थी, ट्रेन जो है पहले ही छूट गई थी। तो पहली घटना यहाँ पास्ट परफेक्ट में होनी चाहिए थी और दूसरी घटना we reached the railway station, ये पास्ट इंडेफिनिट में है। तो यहाँ पे किस पार्ट में गलती है? तो यहाँ पे भी सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। फिर अगला है, दिया गया है was it him that the teacher punished for not submitting his project on time. तो दोस्तों यहाँ पे वाज इट हिम नहीं होगा, बल्कि वाज इट ही होगा। वाज इट ही, यहाँ पे सब्जेक्टिव केस आएगा ना कि ऑब्जेक्टिव। तो was it he that the teacher, मतलब क्या ये वो था जिसको टीचर ने पनिश किया for not submitting his project on time, समय से अपना प्रोजेक्ट सबमिट ना करने के लिए। तो यहाँ पे जो है किस पार्ट में गलती है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the option that combines the sentences correctly. यहाँ पे आपको दो सेंटेंसेस दिए गए हैं, ऑप्शन आपको बताना है कौन सा इन दोनों को सही तरीके से कंबाइन करता है। तो दिए गए I think you were right, मैं सोचता हूँ कि आप सही थे। You were a little rude, आप थोड़ा रूड मतलब गुस्से में थे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, I think you was right, यहाँ पे वर है, वाज नहीं होगा यू के साथ, तो ये गलत हो जाएगा। I think you were right although you were a little rude, मैं सोचता हूँ आप सही थे हालांकि आप थोड़ा नाराज़ थे। तो यहाँ पे ये जो है सही सेंस दे रहा है और यही इसका राइट आंसर देगा। सी ऑप्शन है I think you were right but you were a little rude, मैं सोचता हूँ आप सही थे लेकिन आप थोड़ा नाराज़ थे। तो ये यहाँ पे उतना सही सेंस नहीं दे रहा है। और I think you were right and you were a little rude, मैं सोचता हूँ आप सही थे और आप थोड़ा नाराज़ थे, तो ये भी सही नहीं होगा। ऑप्शन बी ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है, अब आपको दिया गया है choose the option that combines the sentences correctly. यहाँ पे भी आपको वही बताना है। दिया गया है स्टॉप डांसिंग लाइक दैट, उस तरह से डांस करना बंद करो। Sit back down in your chair, अपनी कुर्सी में बैठ जाओ।
तो यहाँ पे क्या होगा, अगर इसको हिंदी में करते हैं तो हम ऐसे कहेंगे कि अगर इन दोनों को कंबाइन करके कहना है कि डांस करना बंद करो उस तरह से और अपनी कुर्सी में बैठ जाओ, तो यहाँ पे जो है कौन सा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, stop dancing like that and sit back down in your chair, और अपनी कुर्सी पर वापस बैठ जाओ, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उस तरह से डांस करना बंद करो और अपनी कुर्सी पर वापस बैठ जाओ। इसके अलावा जो है option stop dancing like that even sit back, तो यहाँ पे इवन आ गया इसलिए गलत हो जाएगा। स्टॉप डांसिंग लाइक दैट, इस तरह से डांस करना बंद करो क्योंकि बैठ जाओ कुर्सी में, तो ये जो है सही सेंस नहीं देगा। Stop dancing like that, dance करना इस तरह से बंद करो इसलिए बैठ जाओ कुर्सी में, तो ये भी जो है सही स्ट्रक्चर नहीं होगा। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the option in which the given word is correctly use. आपको वर्ड दिया गया है वे, इन ऑप्शन में से किसमें सही तरीके से इसका प्रयोग किया गया है बताना है। दिया गया है travel the way you wish to go, यानी कि उस रास्ते से ट्रेवल करो जिससे तुम जाना चाहते हो। और यहाँ पे जो है कोई एरर नहीं है, बिल्कुल सही तरीके से वे का यहाँ पे प्रयोग किया गया है और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी में देखेंगे तो दिया गया है we were on our back way, तो अगर इस तरह से होता we were on our way back, यानी कि हम वापस अपने रास्ते पर थे, तब सही होता, तो ये गलत हो जाएगा। I was out way of line, I was out of way line, ये होता तो सही होता, यानी कि मैं रास्ते से बाहर था। I was out of way line, मैं रास्ते से बाहर था, तो ये सही होता। Another he way was like Reena, तो ये भी गलत लग रहा है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, choose the correct figure of speech for the given sentences. यहाँ पे जो है इस सेंटेंस के लिए आपको बताना है कि कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा। Curl up and die, curl up, curl मतलब होता है घुंघराले, घुंघराले करना, एंड डाई मतलब रंगना। तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा फिगर ऑफ स्पीच। सिमिली मतलब क्या होता है, सिमिली मतलब होता है कि उपमा। इसमें जो है लाइक या एज जैसे वर्ड आते हैं, कंपेरिजन होता है, तो इसमें जो है ऐसा कुछ नहीं है, तो ये ऑप्शन हट जाएगा। ऑक्सीमोरॉन जहाँ पे विरोधाभास होता है तो ये भी नहीं होगा। सिनेकडोकी, इसमें किसी पूरी वस्तु के लिए एक पार्ट का प्रयोग किया जाता है या एक पार्ट के लिए पूरी वस्तु का प्रयोग किया जाता है, तो वहाँ पे सिनेकडोकी होता है। तो यहाँ पे ऐसा भी कुछ नहीं, यानी कि ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। पैरानोमेसिया, पैरानोमेसिया, तो ये जो है इसका राइट आंसर होगा। इसको जो है पन भी कहते हैं। इसमें क्या होता है तो दोस्तों इसमें जो है वर्ड्स को कुछ इस तरीके से दर्शाया जाता है कि उसका कुछ और ही मीनिंग निकलता है। इसको हम कह सकते हैं शब्दालंकार। तो शब्दों को इस तरह से दर्शाया जाता है कि उसका कुछ और ही मीनिंग निकलता है, मतलब जो शब्द है वहाँ पे आपको जो दिख रहे हैं उससे अलग अगर हट करके मीनिंग निकलेगा तो वहाँ पे पन होगा या जो है पैरानोमेसिया, इसी को कहते हैं पैरानोमेसिया। तो कर्ल अप एंड डाई ये जो है एक शॉप है, हेयर सैलून के लिए जो है ये प्रयोग किया गया है, कर्ल अप एंड डाई, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए पैरानोमेसिया हो जाएगा। और बाकी जो है ऑप्शंस अगर इसका नहीं समझ में आ रहा था तो ऑप्शंस से एलिमिनेट करके भी आप आसानी से आंसर तक पहुँच सकते थे। तो यहाँ पे जो है फिलहाल ये राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, दिया गया है art lies in concealing art. Art lies in concealing art. Art जो होती है वो आर्ट छुपाने में होती है। जैसे कि एक्टिंग जो होती है, अगर किसी को पता ना चले कि वो एक्टिंग है तब वो एक्टिंग मानी जानी चाहिए। तो कला भी इस तरह होनी चाहिए कि वो कला लगे ना, मतलब आप छुपा जाओ कि ये कोई कला है, इस तरह से आर्ट होना चाहिए, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। तो यहाँ पे आप बताइए कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा। ऑक्सीमोरोन मतलब विरोधाभास, तो ये यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, ये गलत हो जाएगा। एपिग्राम, एपिग्राम में क्या होता है तो दोस्तों इसमें एपिग्राम का मतलब होता है विचार। तो इसमें किसी विचार को प्रभावशाली तरीके से या जो है मजाकिया तरीके से या चतुराई से अगर प्रस्तुत किया जाता है तो वहाँ पे होता है एपिग्राम, और यहाँ पे यही किया गया है, ठीक है। किसी विचार को, किसी बात को एक प्रभावशाली तरीके से कहा गया और इसलिए जो है यहाँ पे एपिग्राम हो जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, in the following questions a sentence has been given in active और पैसिव वॉइस। तो अब आपको जो है क्वेश्चंस जो आएँगे उसमें एक्टिव या पैसिव वॉइस में सेंटेंस दिया है, तो एक्टिव है तो पैसिव बनाना है और पैसिव है तो एक्टिव बनाना है। दिया गया है my father has promised me a bicycle, तो यहाँ पे ये एक्टिव वॉइस में है, इसका पैसिव आपको देखना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे आप सबसे पहले टेंस देखेंगे, माई फादर हैज़ प्रॉमिस्ड, कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट। और प्रेजेंट परफेक्ट का जो पैसिव बनाते हैं तो हैज़ या हैव के साथ बीन आ जाता है। हैज़ या हैव बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म तो पैसिव वॉइस में हमेशा रहती है। और इसके बाद जो है यहाँ पे ऑब्जेक्ट पहले आ जाता है और सब्जेक्ट जो है बाद में आ जाता है, बाई के बाद सब्जेक्ट आता है। तो इसमें ऑब्जेक्ट कौन है, माई फादर हैज़ प्रॉमिस्ड, उसके बाद मी, मी जो है ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे जो है हालाँकि ए बाइस्किल भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, इससे भी बनाया जा सकता था पैसिव, लेकिन यहाँ पे जो है मी से बनाया गया है क्योंकि यहाँ पे आई आप देखेंगे सब में सबसे पहले दिया गया है, ठीक है। तो मी का ऑब्जेक्टिव सॉरी सब्जेक्टिव केस होता है आई, आई पहले आया तो आई जो है पहले आ जाएगा और फिर क्या आएगा, हैज या हैव बीन, यहाँ प्रॉमिस्ड आ गया, गलत हो जाएगा। आई के साथ हैव बीन आना चाहिए, I have been promised by my father a bicycle, और यहाँ पे आप देखेंगे I have been promised a bicycle by my father, तो ये वाला जो है ज़्यादा सही होगा। बाई और सब्जेक्ट ये सबसे लास्ट में आता है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें देखेंगे I have promising यहाँ पे आ गया तो इसलिए गलत हो जाएगा।
और यहाँ पे ऑब्जेक्ट ए बाइस्किल है, इसको भी शुरुआत में रख करके बनाया जा सकता था किस तरह से, ए बाइस्किल हैज बीन, फिर हैज बीन आता, a bicycle has been promised to me by my father, इस तरह से भी इसको बनाया जा सकता था। ठीक है, फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है हु रोट इट। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये एक्टिव वॉइस में है, पैसिव बताना है इसका। हु रोट इट, टेंस कौन सा है, यहाँ पे जो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट का जब पैसिव बनाते हैं तो वाज या वर हेल्पिंग वर्ब आती है और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। बाकी आपको पता है कि ऑब्जेक्ट पहले आ जाता है। तो यहाँ पे जो हु से शुरू होने वाले, अ, सेंटेंस होते हैं उनका जब पैसिव बनाते हैं तो शुरुआत में बाई हुम आता है। इन तीनों में बाई हु दिया गया है तो तीनों गलत हो जाएंगे। तो इस तरह से डायरेक्ट आप ऑप्शन एलिमिनेट करके कर सकते हैं। बाई हुम, वाज यहाँ पे आ गया, वाज it verb की थर्ड फॉर्म आ गई। तो इस तरह से आप आसानी से इसको कर सकते थे। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है the convict was found guilty by the jury. तो दोस्तों यहाँ पे जो है क्या होगा, the convict was found guilty by the jury, ये पैसिव वॉइस में है, इसका एक्टिव बताना है। कन्विक्ट मतलब होता है दोषी, जिसका आरोप सिद्ध हो गया हो। तो दोषी क्या पाया गया, गिल्टी पाया गया बाय द जूरी, जूरी के द्वारा। तो यहाँ पे जो है इसका बताइए क्या हो जाएगा, द जूरी कन्विक्टेड हिम। तो दोस्तों ये नहीं होगा। वाज या वर किसमें आता है, वाज या वर पैसिव में कब आता है, जब एक्टिव उसका पास्ट इंडेफिनिट में होता है। पास्ट इंडेफिनिट में अगर एक्टिव है तो उसका जो है जब पैसिव बनाते हैं तो वाज या वर आता है। तो यानी कि जो है पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे द जूरी कन्विक्टेड दिया गया है जबकि वर्ब है फाउंड। ठीक है, तो यहाँ पे जो है फाउंड वर्ब आनी चाहिए, ना कि कन्विक्टेड। तो ये गलत हो जाएगा। द जूरी फाउंड दैट, यहाँ पे दैट आ गया इसलिए गलत हो जाएगा। The jury found the convict guilty, ये जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट में स्ट्रक्चर है और बिल्कुल इसमें कोई गलती नहीं है, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। डी में देखेंगे तो दिया गया है the jury finds, present indefinite का यहाँ पे स्ट्रक्चर आ गया इसलिए गलत हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है she is putting in many hours of work. तो यहाँ पे जो है ये एक्टिव में है, पैसिव बताना है। शी इज पुटिंग इन कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का जब पैसिव बनाते हैं तो क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब आती है इज या एम या आर और उसके बाद बीइंग आता है, बीइंग, फिर जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म। बाकी आपको पता है कि बाई के बाद जो है सब्जेक्ट आता है और इधर जो है ऑब्जेक्ट पहले आ जाता है। तो यहाँ पे जो है मेनी आवर्स ऑफ वर्क, ये जो है ऑब्जेक्ट है, मेनी आवर्स ऑफ वर्क। और यहाँ पे जो है इसके लिए क्या आएगा? इसके लिए आर आएगा, ना कि विल बी. ठीक है, many hours of work plural है तो इसके लिए आर आएगा, वुड बी नहीं होगा ना विल बी होगा। Are being put in by her, यही जो है इसका राइट आंसर होगा। डी में देखेंगे many hours of work is, यहाँ पे मेनी आवर्स, आवर्स है ना, प्लूरल है तो इसलिए इज नहीं आना चाहिए था। Many hours of work are being put in by her, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको दिया गया है क्लोज टेस्ट, इसमें जो है खाली स्थान दिए गए हैं उसको फिल करना है आपको। तो इसको पढ़ते हैं पहले, दिया गया है इन स्ट्रेंज, फिर डैश है, the production and the consumption of the event become cause for concern. तो यहाँ पे क्या होगा, डैश की जगह वे या फॉर्म या स्टेप या मेथड। तो दोस्तों इन ए स्ट्रेंज वे से यहाँ पे सही सेंस बनेगा। इन ए स्ट्रेंज वे मतलब अजीब तरह से, the production and consumption of the event, production मतलब उत्पादन एंड द कंजम्पशन मतलब उपभोग, ऑफ द इवेंट घटना का उत्पादन और कंजम्पशन, बिकम हो जाता है कॉज फॉर कंसर्न, क्या हो जाता है, चिंता का कारण हो जाता है। फिर दिया गया है dash wonders whether newer forms of non caring और वायलेंस आर अपीयरिंग। तो यहाँ पे क्या होगा, एनी वन, वन, समवन या समबडी। तो दोस्तों यहाँ पे होना चाहिए वन। यहाँ पे एक व्यक्ति के लिए बात हो रही है जनरल सेंस में, मतलब कोई व्यक्ति वंडर्स आश्चर्य करता है, कोई आश्चर्य करता है whether new forms of non caring और वायलेंस आर अपीयरिंग। क्या आश्चर्य करता है कि जो नॉन, नॉन केयरिंग यानी कि गैर परवाह और वायलेंस मतलब अहिंसा के जो नए रूप हैं वो सामने आ रहे हैं। फिर दिया गया है समहाउ, समहाउ मतलब किसी तरह से, साइलेंस शांति, इवन यहाँ पे क्या होगा dash quietly suppresses a meditation on such events. Quietly मतलब शांति से, सप्रेसेस मतलब दबा देती है, ए मेडिटेशन मतलब ध्यान को, ऑन सच इवेंट्स ऐसे इवेंट्स ऐसी घटनाओं पर। तो यहाँ पे समहाउ साइलेंस शांति और इवेंट क्या हो जाएगा यहाँ पे, अटेंशन या बायस या रिगार्ड या इंडिफरेंस। तो इंडिफरेंस मतलब क्या होता है, उदासीनता, अटेंशन मतलब सावधानी, बायस मतलब कि पक्षपात और रिगार्ड मतलब सम्मान। तो यहाँ पे सबसे सही होगा इंडिफरेंस, ठीक है, यही जो है यहाँ पे सुटेबल होगा। समहाउ मतलब किसी तरह से शांति और जो इवन इंडिफरेंस यानी कि जो उदासीनता है वो भी यहाँ पे इंडिफरेंस हो जाएगा। क्वाइटली सप्रेस ये दबा देती है चुपके से, क्वाइटली मतलब शांति से या चुपके से दबा देती है ए मेडिटेशन ऑफ सच इवेंट्स ऐसी घटनाओं से ध्यान को दबा देती है, हटा देती है यानी, ठीक है। फिर आगे डैश दिया गया है, यहाँ पे क्या होगा, A professor I can recollect the number of occasions. तो यहाँ पे लाइक ए प्रोफेसर होगा या अलाइक ए प्रोफेसर या एज ए प्रोफेसर या बीइंग ए प्रोफेसर। तो दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे सही होगा एज ए प्रोफेसर, यानी कि एक प्रोफेसर के रूप में I can recollect, मैं याद कर सकता हूँ द नंबर ऑफ ओकेजन्स, यानी बहुत सारे अवसरों को याद कर सकता हूँ। When my students, जब मेरे स्टूडेंट्स हैव क्राइड, रोए हैं, एज वी डिस्कस्ड, जब हमने डिस्कस किया है उनसे सच इवेंट्स, ऐसी घटनाओं को इन क्लास, क्लास में। फिर आगे दिया गया है dash society seems so indifferent, यहाँ पे डैश की जगह क्या होना चाहिए, यट या दस या हेंस या दस। तो दोस्तों यहाँ पे जो है दस दो बारह गया है, तो ये तो फिलहाल वैसे भी नहीं होगा, यट हो जाएगा यहाँ पे, यट मतलब फिर भी, फिर भी जो है जो समाज है, सोसाइटी सीम्स सो इंडिफरेंट, वो कैसा प्रतीत होता है, वो सो इंडिफरेंट मतलब बहुत ज़्यादा उदासीन प्रतीत होता है, फिर भी जो है समाज बहुत ज़्यादा उदासीन प्रतीत होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है यट हो जाएगा। तो 50 क्वेश्चन जो है आज के पूरे हो जाते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और नए दोस्त जो हैं उनसे गुजारिश करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.